हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आज की क्लास में और इसमें हम करने वाले करंट अफेयर के क्वेश्चन। देखो आपका जो फर्स्ट पेपर है उसमें करंट अफेयर के आठ से नौ क्वेश्चन आने हैं उसमें। तो यहाँ पे मैंने कुछ चुनिंदा क्वेश्चन रखे हैं, तो आप इनको तैयार करिए। 2019 का करंट अफेयर आपको पढ़ना होगा उसमें। अब आठ से नौ क्वेश्चन आने हैं तो आपको देखो, वैसे तो सबसे पहले आपके जो टॉपिक है उनको क्लियर कर लीजिए, जैसे पुरस्कार वाला टॉपिक है, इसके अलावा योजनाओं का है, आपके नियुक्ति हुई है उसमें, आपकी इंडेक्स है यानी कि सूचकांक है, इसके साथ साथ कोई जो आपके जैसे सैन्य अभ्यास हुए वो कर लीजिए। वैसे मैंने छः सात वीडियो आपको कराए भी थे टॉपिक वाइज, प्लेलिस्ट में है, वहाँ से आप देख लेना। और ये जो वीडियो होगा बहुत अच्छा, मैं कोशिश करूँगा कि ये क्वेश्चन चुनिंदा है और ये क्वेश्चन अभी हाल ही के जो एग्ज़ाम हुए हैं उनमें भी ये पूछे जा चुके हैं, तो आप इनको तैयार करें। और इसके अलावा जहाँ से भी आपको हेल्प मिलती है वहाँ से आप हेल्प ले लीजिए। देखो यहाँ पे वैसे आज मुझे उम्मीद है कि आज क्वालिटी सही होगा क्लास का। देखो यहाँ पे सबसे पहला जो क्वेश्चन है, देखो ये है NITI Aayog A M F F R index में पहला जो स्थान आया है किसको मिला है 2019 में? ये मिला है महाराष्ट्र को, दूसरा मिला है गुजरात को। पहला आप याद रखना है, पहला किसको मिला है? महाराष्ट्र को मिला है। ये क्या है देखो, A M F F R की फुल फॉर्म क्या है? ये है देखो, ए से हो जाएगा एग्रीकल्चरल, एम से हो जाएगा मार्केटिंग, एफ से हो जाएगा फार्मर और एफ से दूसरा जो एफ है इससे हो जाएगा फ्रेंडली और आर से हो जाएगा रिफॉर्म। यानी कि agricultural, marketing, farmer friendly, reform में पहला स्थान किसको मिला है? ये मिला है महाराष्ट्र को। इसके बाद यहाँ पे आगे स्वच्छ स्थल का पुरस्कार किसको मिला है? स्वच्छ स्थल का जो पुरस्कार मिला है 2019 में, ये मिला है वैष्णो देवी जो स्थान है, ये मंदिर है, उनको दिया गया। ये कहाँ पे है? जम्मू कश्मीर में। और ये किसने दिया है ये पुरस्कार? ये दिया है रामनाथ कोविंद जी के द्वारा। ठीक है, अभी यहाँ पे आपसे जो क्वेश्चन है ना, देखो अब इनके बारे में ही पढ़ना है आपको इसमें कि रामनाथ कोविंद कौन से नंबर के राष्ट्रपति है, इससे पहले जो बिहार के राज्यपाल थे, तो आपको पूरा यहाँ से लिंक करते हुए पूरा आपको तैयार करना है करंट अफेयर भी। इसके बाद यहाँ पे आगे विश्व की कुल 7111 जीवित भाषा किस देश में जीवित है? ये पापुआ न्यू गिनी में, इसको देखना है। इसके बाद यहाँ पे लिंग समानता को बढ़ावा देने के लिए डिक्री योजना, लिंग समानता को बढ़ावा देने के लिए डिक्री योजना किस राज्य में चलाई गई है? ये चलाई गई है गुजरात में, डिक्री योजना लिंग समानता को बढ़ावा देने के लिए। इसके बाद यहाँ पे आगे सरबत सेहत बीमा योजना, ये कहाँ पे चलाई गई है योजना? ये पंजाब में या सरबत दी भल्ला, ये ट्रेन का भी एक नाम ये किया है उसमें, वो भी पंजाब के लिए चली है। इसके बाद यहाँ पे अभी जो हाल ही में ये चर्चा में था तनामी रेगिस्तान, ये कहाँ का है? तो ये है ऑस्ट्रेलिया का। तनामी रेगिस्तान है ऑस्ट्रेलिया का। इसके अलावा इसी के साथ साथ देखो ये बहुत चर्चा में था अभी, दस हज़ार ऊँटों को गोली मारने का आदेश किस देश ने दिया है? तो ये किसने दिया था? ये ऑस्ट्रेलिया ने दिया था, क्योंकि अभी यहाँ के जो जंगल थे उनमें आग लग गई थी और करोड़ों की संख्या में वहाँ पे जीव जंतुओं की मृत्यु हुई, इसीलिए वहाँ पे पानी की बहुत कमी हो गई और पानी खाना पीना जो भी है और बहुत ज़्यादा समस्या हुई पानी की देखते हुए, इसीलिए क्योंकि ये पानी जो ऊँट है बहुत ज़्यादा पीते हैं, इसीलिए उनको मारने का आदेश दिया है। इसी के साथ साथ इसको देखो यहाँ पे आप देख लेना ऑस्ट्रेलिया में कौन सी नदी है, मरे डार्लिंग, और देखो यहाँ पे रेगिस्तान कौन सा है, और भी एक तनामी हो गया, एक है यहाँ पे विक्टोरिया मरुस्थल, कौन सा है? विक्टोरिया है, क्योंकि बहुत बार आ चुका है विक्टोरिया भी। और यहाँ पे जो घास का मैदान है वो है डाउन्स, कौन सा मैदान है? डाउन्स घास का मैदान है। इसके बाद यहाँ पे आगे राम जन्मभूमि विवाद निर्णय, कितने साल बाद ये निर्णय आया है? तो ये आया था एक सौ चौंतीस साल बाद। ये कब आया अभी ये निर्णय इस पे? ये आया था 9 नवंबर 2019 को। 33 साल बाद इसमें पूजा का मौका मिला इसमें करने को, अनुच्छेद 142 के तहत, और ये 12वीं सदी का मंदिर है ये। अब ये निर्णय जो आया है इसमें, ये निर्णय किसके द्वारा आया है? तो ये न्यायमूर्ति रंजन गोगोई वाली जो ये पीठ थी उसमें 5 सदस्यों की थी, इसमें उनके द्वारा ये निर्णय दिया गया था राम जन्मभूमि पे, ठीक है। उसमें अब वर्तमान में कौन है देखो मुख्य न्यायाधीश, तो ये है सैंतालीसवें है, ये है बोबडे। और आपसे पूछा जा सकता है कि राम मंदिर का जो निर्णय आया था उस समय कौन थे, तो ये थे रंजन गोगोई। और ये विवाद जो था, ये ज़मीन कितनी थी, ये थी 2.77 एकड़ ज़मीन पे ये विवाद था। इसमें देख लेना इसके बारे में भी, ये इम्पोर्टेंट है आपके ये जो पॉइंट है ना इसमें, ये देख लेना, लगभग यहीं तक ये रह सकता है क्वेश्चन। इसके बाद आगे यहाँ पे बीसीसीआई के जो अध्यक्ष है कौन है वर्तमान में, ये है सौरव गांगुली। इसके बाद यहाँ पे जो दीव है ना, आप सुना होगा आपने, दमन दीव है, बोला जाता है पूरा अलग-अलग जो पास में है ये, लेकिन दीव 100% सौर ऊर्जा संचालित है। ये, ये पहले भी कई बार आ चुका है क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट है। इसके बाद आपका 100% जैविक राज्य, वो भी देख लेना कौन सा है, सिक्किम है। 2016 में ये बना था सिक्किम। इसके बाद यहाँ पे आगे राष्ट्रीय एकता के लिए सर्वोच्च नागरिक सम्मान ये जारी जो है इसको दिया गया कब, इसमें किन के लिए, सरदार वल्लभ भाई पटेल जी के लिए इसमें ये शुरू किया गया है। और इसी के साथ साथ वर्तमान में रेल जोन आपसे पूछे जा सकते हैं, आपको देखने को मिलेगा 18, ठीक है, 18। वर्तमान में मुख्य न्यायाधीशों की संख्या कितनी हो चुकी है, सॉरी देखो मुख्य न्यायाधीशों की संख्या, मुख्य नहीं, उसमें जो आपके जैसे सुप्रीम कोर्ट है आपका या उच्चतम न्यायालय, उसमें कुल न्यायाधीशों की संख्या आपसे पूछी जा सकती है। कुल न्यायाधीशों की संख्या तो वो कितनी हो चुकी है, चौंतीस हो चुकी है। ये भी क्वेश्चन अभी आया था इसमें, यूपी टेट में भी आया था, इससे पहले आपका ये भी कई बार आ चुका है अभी इसमें। इसके बाद ये जो है NITI Aayog index, NITI Aayog index India innovation, India innovation में जो पहली रैंक मिली है वो किसको मिली है इंडिया इनोवेशन में, तो ये मिली है कर्नाटक को, है ना इसमें। और ये भी अपर पीसीएस में अभी हाल ही में क्वेश्चन ये भी आया था इसमें। इसके बाद यहाँ पे देश की पहली ब्रह्मोस मिसाइल कौन खरीदेगा, तो ये खरीदेगा फिलीपींस खरीदेगा। और ब्रह्मोस मिसाइल जो है ये भारत ने किसके सहयोग से बनाई थी, तो ये बनाई थी भारत ने रूस के सहयोग से। ये भी आपसे पूछा जा सकता है कि ब्रह्मोस मिसाइल किसके सहयोग से बनी थी, ये बनी थी रूस के सहयोग से। अभी देश की जो भारत की ब्रह्मोस मिसाइल कौन खरीदेगा, फिलीपींस खरीदेगा। इसके बाद यहाँ पे आगे मछली आंकड़े, है ना, मछली के जो आ, अभी आंकड़े आए थे उसमें तो प्रथम स्थान पे जो रहे हैं कौन सा राज्य रहा है, तो ये रहा है आंध्र प्रदेश, दूसरे पे रहा है गुजरात। देख लेना मछली के आंकड़े इसमें, मछलियों के लिए और भी उड़ीसा में भी योजना चलाई गई उनके लिए जो मछुआरे होते हैं। इसके बाद यहाँ पे वर्तमान में सर्वोच्च न्यायालय न्यायाधीशों की संख्या देखो ये चौंतीस है, अभी ये ऊपर भी बताया था। इसके बाद देश की पहली प्राइवेट ट्रेन, ये भी कई बार पूछा जा चुका है, कौन सी है देश की पहली प्राइवेट ट्रेन, तो ये है तेजस एक्सप्रेस। ये कहाँ से कहाँ के बीच चली, ये चली थी लखनऊ से दिल्ली के बीच। और ये क्वेश्चन है ना, देखो आप अभी इसको पूरा देखता जाना है, पूरा सुनना है उसको, तो आपका ये याद हो जाएगा मुझे आशा है। और एक बार इसके बाद एक या दो बार और देख लेना इसको, ये क्वेश्चन है बहुत इंपॉर्टेंट है और ये आपके चुनिंदा क्वेश्चन है।
अगर आपसे दूसरी प्राइवेट ट्रेन आपसे पूछा जाए, पहली कहाँ से कहाँ के बीच है? पहली है लखनऊ से दिल्ली के बीच, और दूसरी प्राइवेट ट्रेन कहाँ से कहाँ के बीच चली? तो ये चली थी मुंबई से अहमदाबाद के बीच, अभी चली है इसमें। इसके बाद इंडियन आर्मी में 100 महिला सैनिकों की भर्ती ये किस कोर में हुई है? ये हुई है सेना पुलिस कोर में। कोर का नाम क्या है? सेना पुलिस कोर। इसके बाद नीति आयोग द्वारा जारी स्वास्थ्य सूचकांक या स्वास्थ्य इंडेक्स में स्वास्थ्य सबसे अच्छा जो रहा है, नंबर वन पे कौन सा राज्य रहा? केरल रहा है। और सबसे नीचे स्वास्थ्य की अगर बात करें तो ये रहा है बिहार अभी वर्तमान में, ठीक है। इसमें इसके बाद बानवें पुरस्कार, ऑस्कर पुरस्कार के लिए नामित कौन सी फिल्म थी? तो ये थी गली बॉय। निर्देशक कौन थे इसके? जोया अख्तर इसमें। इसके बाद यहाँ पे आगे अभी हाल ही में जो मॉरिशस में पाणिनि भाषा प्रयोगशाला का शुभारंभ किया गया था, ये किसके द्वारा किया गया था? ये किया गया था सुषमा स्वराज के द्वारा। इसके बाद यहाँ पे आगे जो ये क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट है, ये है तत्सिंग या टस्किंग आप इसको कह सकते हैं। दुनिया का सबसे ऊंचा ये मतदान केंद्र बना, ये है पंद्रह हजार दो सौ छप्पन फुट ये ऊंचा है ये क्षेत्र जो ये है ऊंचा मतदान केंद्र है ये, ये कहाँ पे है? तो ये है हिमाचल का लोकसभा क्षेत्र है ये। और इससे पहले अगर बात करें ऊंचाई पे कौन सा मतदान केंद्र था, तो ये था हिक्किम। अब कौन सा है? तस्किंग है या टस्किंग है। कुल मतदाता यहाँ पे जो भाग लिया कुल उनचास मतदाता थे, इसमें सबसे ज़्यादा जो उम्र के व्यक्ति थे वो थे अठहत्तर वर्ष के, और सबसे कम उम्र का यहाँ पे युवा वो थे उन्नीस वर्ष के। अब इसमें देखो ये है, यहाँ पे देखो इसमें ये जो मतदान केंद्र था ये चीन की सीमा से 10 किलोमीटर की दूरी पर है। यह है पोलिंग बूथ। ये कितना है? ये जो इसकी जो ऊंचाई है ये है पंद्रह हज़ार दो सौ छप्पन फीट ये ऊंचा पोलिंग बूथ है। इससे पहले जो था वो हिक्किम था, वो भी यहीं का था, हिमाचल का। इसके बाद यहाँ पे आगे बहुत को-, अच्छा क्वेश्चन है ये भी देखो, तीनों सेनाओं में महिला अफसरों को क्या मिलेगा यहाँ पे? स्थायी कमीशन तीनों सेनाओं में। इसके बाद पा-, यहाँ पे एक निर्णय लेगा किस राज्य में पाँच दिन सरकारी कर्मियों को काम करना है, केवल आपको सात दिन नहीं करना। देखो जैसे पूरे देश में लागू हुआ तो पाँच दिन करना होगा जो सरकारी कर्मचारी है। किस में लिया गया निर्णय? ये लिया गया सिक्किम में। कहाँ पे लिया गया? सिक्किम में। सिक्की ई इसमें, और ई को क्या कह सकते हैं हम? पाँच कह सकते हैं। तो पाँच दिन का जो निर्णय लिया गया कि पाँच दिन केवल काम करना होगा जो सरकारी कर्मचारी हो गए, तो सिक्किम में लिया गया इसमें। इसके बाद यहाँ पे आगे अभी ये देखो, ये एक दुर्घटना अभी हुई थी, ये सूरत की इमारत में जो अभी आग लगी थी, एक कोचिंग सेंटर था उसमें उसमें 20 की मौत हुई उसमें और तेरह इसमें, जिसमें जो 20 थे इसमें तेरह छात्राएँ थी। अभी आग जो लगी थी ये गुजरात के, ये सेंटर का नाम क्या था? तो ये सेंटर का जो नाम था ये था तक्षशिला। क्या था इसमें? तक्षशिला था। इसके बाद यहाँ पे सब्सिडी के बिना रिकॉर्ड संख्या में दो लाख भारतीय मुस्लिम मिले इसमें, ये जो अभी आंकड़ा आया था इसमें। इसी के साथ साथ इसके बाद देखो ये जो क्वेश्चन है ना, देखो केंद्रीय अल्पसंख्यक कार्य मंत्री कौन है? तो ये है नकवी मुख्तार अब्बास। कौन है? नक, नकवी मुख्तार अब्बास है। इसके बाद सत्रहवीं लोकसभा के सांसदों में शैक्षणिक स्थिति जो है देखो इनमें से 19 व्यक्ति जो है वो डॉक्टर की उपाधि है उनके पास, और 40 जो सांसद है वे है ग्रेजुएट, है ना। आपको ये देखना है जो अभी वर्तमान में लोकसभा है कौन सी लोकसभा है, तो ये है सत्रहवीं लोकसभा है इसमें, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे ये क्वेश्चन भी इम्पोर्टेंट है, देखो सऊदी अरब में सामाजिक आर्थिक धार्मिक सुधार, सऊदी अरब से रिलेटेड ये बदलाव है। देखो इसमें यहाँ के जो प्रिंस है वो सलमान है इसमें, और यहाँ पे महिलाओं के लिए काफ़ी अभी जो बदलाव के कार्य इनको बढ़ावा दिया गया है। इसमें क्या क्या है देखो, यहाँ पे महिलाएँ क्या है अब वाहन चला सकती है, स्टेडियम में मैच देखने की अनुमति उनको मिल गई, व्हाट्सअप और व्हाट्सअप वे चला सकती है, पहले नहीं थी। इसके बाद स्कार्फ जो था उसमें ये अनिवार्य था, उस पर भी पाबंदी हट गई है। साथ ही साथ खेलों में भागीदारी कर सकती है महिलाएँ इसमें, और स्टॉक बाजार में महिला बॉस जो है हो सकती है। और ये जो पहली महिला बॉस है ये है सराहल सुहैमी। योग को खेल का दर्जा दिया गया है, सऊदी अरब ने खेल का दर्जा दिया है योग को। इसी के साथ साथ सऊदी अरब में आर्थिक सुधार की योजना चलाई गई और सशस्त्र बल में सेवा का मौका दिया गया महिलाओं को। महिलाओं का देखो पहले यहाँ पे मौका नहीं दिया जाता था, सऊदी अरब में महिलाओं पे बहुत ज़्यादा पाबंदी थी, बहुत सारे अभी बदलाव हुए अभी हाल ही में। इसी के साथ साथ किसी भी पुरुष संरक्षक के साथ ये अब जो सऊदी अरब की महिला है ये विदेशी यात्राएं भी कर सकती है। तो ये सभी बदलाव हुए हैं सऊदी अरब के संबंध में। इसके बाद यहाँ पे आगे ये क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये पहले भी कई बार आ चुके हैं। देखो ट्रंप और किंग जोंग की जो ये इनका कहे तो इनका मिलना इनका या इनकी जो बैठक हुई है वो अभी केवल दो बार हुई है इसमें। और पहली जो इनकी बैठक हुई थी दोनों की, ट्रंप और किंग जोंग की, ये हुई थी पहली सिंगापुर में, ये भी आ चुका है। इसके बाद दूसरी जो हुई है, दूसरी हुई है हनोई। तो सिंगापुर हनोई याद रखना है उसमें। और किंग जोंग ये कहाँ के है, तो ये है उत्तरी अमे, सॉरी देखो कहाँ के है, उत्तरी कोरिया के है ये।
दो है ना, देखो उत्तरी कोरिया एक दक्षिणी कोरिया, तो ये है उत्तरी कोरिया के। इसी के साथ साथ यहाँ पे पीएम मोदी की देखो जब प्रधानमंत्री बने थे पहले पीएम मोदी, तो उन्होंने जो यात्रा की थी पहले वो की थी भूटान की। अब अभी जब प्रधानमंत्री बने तो पहली यात्रा कहाँ की की इन्होंने की, तो ये की थी मालदीव की। तो आप इसको ऐसे भी याद कर सकते हैं, भूमा है ना, पहले भूटान की यात्रा की जब पहले बने थे और अभी जब बने तो इन्होंने की मालदीव की यात्रा। इसके बाद ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, देखो यहाँ पे हरित दूत, ये हरित दूत किसको बनाया गया अभी देखो हरित दूत, ये इसका इसमें जो ग्रीन एम्बेस एम्बेसडर है या हरित दूत इसमें, तो यह मणिपुर में नौ साल की, नौ साल की ये बच्ची थी, ये इसका जो नाम था ये है वेलेंटीना, वेलेंटीना है। और यहाँ के जो सीएम है ये है बीरेन। और इन इसमें देखिए इनको क्यों बनाया गया है, क्योंकि इन्होंने गुलमोहर के पेड़ लगाए थे बचपन में, तो उसमें क्या हुआ है जब वो बड़े हो गए, गुलमोहर का पेड़ बहुत ही सुंदर होता है, उस पर लाल पत्ते और फूल भी आते उसमें, तो उसमें हुआ क्या, जब वहाँ पे सड़क बनाई जा रही थी तो पास में थे सड़क के, तो उसमें उन पेड़ों को काट दिया गया था। तो उसमें एक इनका जो वीडियो वायरल हुआ था वो हुआ था रोते हुए, तो वो पूरे क्या भारत में ये चर्चा में रहा। तो वहाँ के जब मुख्यमंत्री ने देखा वो वीडियो तो उन्होंने उनको हरित दूत बनाया, ग्रीन एम्बेसडर बनाया वहाँ पे। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, हरित दूत कौन है, तो ये है वेलेंटीना। इसके बाद यहाँ पे कर्नाटक की वृक्ष माता कौन है, कर्नाटक की वृक्ष माता, अभी करंट का हाल ही का क्वेश्चन है, देखो इसमें, तो ये है सालू मरद्दा थिमक्का। कौन है, सालू मरद्दा थिमक्का है। ये देखो वृक्ष माता, ये है 107 वर्ष ये महिला है, इन्होंने 400 बरगद सहित 8000 वृक्ष लगाए, यानी कि 400 बरगद, आप ये मानिए कि बरगद एक ऐसा पेड़ है कि जो आपका काफ़ी स्वच्छता के लिए जाने जाता है, ये पेड़ ऑक्सीजन बहुत ज़्यादा मात्रा में छोड़ता है। और इन्होंने कुल कितने वृक्ष लगाए, ये लगाए 8000 वृक्ष, बहुत ज़्यादा मात्रा में। और इनको जो है सर्वोच्च नागरिक के सम्मान इसको पुरस्कार देगा और पद्म श्री से इनको नवाजा गया। तो कितने पेड़ लगाए इन्होंने, कर्नाटक की जो वृक्ष माता है 8000 पेड़ लगाए इसमें। इसके बाद जल गांधी किसको कहा जाता है, जल गांधी, तो जल गांधी कहा जाता है ये कर्नाटक के गडग जिले के अयप्पा। कौन है ये, अयप्पा है इसमें। और इन्होंने वर्षा जल का संरक्षण की योजना इन्होंने तैयार की, यही हार्वेस्टिंग जो है इसमें वर्षा जल का जो बचाव है उसको कैसे इकट्ठा करना है, कैसे उसमें बचाना है। और बयालीस सौ से ज़्यादा इन्होंने हार्वेस्टिंग जो है इन्होंने बनवाए अपनी इसमें।
इनकी जो संस्था है उसके साथ मिलकर। इसके बाद यहाँ पे चिल्का और अंशुपा झील, इसमें मत्स्य पालन के लिए इनको जो है बढ़ावा दिया गया किस झील में? चिल्का और अंशुपा झील। देखो चिल्का झील तो आपको मालूम है, चिल्का झील उड़ीसा की खारे पानी की झील है, लेकिन ये जो अंशुपा झील है ना, ये है ताज़े पानी की झील, ठीक है। इसमें तो अंशुपा झील कहाँ की झील है? ये उड़ीसा की है, ये है ताज़े पानी की। और इसके अलावा खारे पानी की जैसे आपका सांभर हो गई राजस्थान की, मीठे पानी की आपकी वुलर हो गई, तो वो भी देख लेना आपका जो ओल्ड वाले टॉपिक होते हैं। इसके बाद देखो यहाँ पे पाकिस्तान से 26 साल बाद यहाँ पे टिड्डी हमला अभी जो है हुआ था ये, इसमें जो टिड्डी होती है उसमें, और ये पूरे जो फसल होती है पूरा नष्ट कर देती है, बहुत ज़्यादा मात्रा में टिड्डियाँ निकलती है। तो ये कहाँ पे हुआ? देखो राजस्थान के जैसलमेर, बाड़मेर में ये टिड्डियों ने हमला किया फसलों पे, और गुजरात में इन अभी देखने को मिला था। इसके खिलाफ केस भी किया गया था अभी। इसके बाद गुरु नानक की यहाँ पे 2019 में कौन सी जयंती हुई? तो ये 550वीं जयंती हुई। पूछा जा सकता है देखो ये भी क्वेश्चन, क्योंकि ये बिहार में जो अभी आर रिवेन्यू वाला जो एग्ज़ाम हुआ था एसआई वाला, वो उसमें भी ये पूछा गया था, लेकिन वो 2018 का पूछा था उसमें देखो। इसके बाद यहाँ पे मैन वर्सेज वाइल्ड, इसमें मोदी जी ने इसमें पार्टिसिपेट किया, और ये कहाँ पे किया था? ये किया था जिम कार्बेट। जिम कार्बेट कहाँ पे है? तो ये आप सभी जानते हैं उत्तराखंड का है ये, और भारत का सबसे पहला है ये, है ना इसमें। और ये कब हुआ? तो ये 12 अगस्त उन्नीस, दो हज़ार उन्नीस को ये हुआ इसमें। और इनका जो ये वीडियो था इस पे काफ़ी ज़्यादा ये वायरल हुआ, और इस पे तीन पॉइंट छः नौ बिलियन इम्प्रेशन इसमें देखने को मिले। और इसको होस्ट किसने किया था? ये मैन वर्सेज वाइल्ड ये था, ये आपको कमेंट करके बताना है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये भी देखो। इसके बाद यहाँ पे पेंच और पेरियार, ये जो है सर्वश्रेष्ठ बाघ रिजर्व है। अभी हाल ही में जो ये अभी इंडेक्स आई थी इसमें, इससे रिलेटेड आपकी, तो इसमें देखो पेरियार कहाँ पे, तो पेरियार है केरल में, पेरियार केरल में है। और पेंच जो है देखो, पेंच ये महाराष्ट्र में भी है, मध्य प्रदेश में भी है, ठीक है। पेंच तो याद रखना है। देखो जैसे आपका मान लीजिए इसमें जो है पेंच है मध्य प्रदेश में भी है और आपका महाराष्ट्र में भी है। तो क्या है देखो मिले हुए राज्य है यहाँ पे महाराष्ट्र मध्य प्रदेश से मिला है। तो इसका जो 90% जो क्षेत्रफल है वो है मध्य प्रदेश में, और इसका 10% जो क्षेत्रफल है वो है महाराष्ट्र में। तो दोनों जगह ये अभ्यारण्य है पेंच। इसके बाद हरित पटाखे, तो ये हरित पटाखा कैसा था, देखो ये जलने पर पानी बनेगा जिससे क्या होगी, गैस पानी में धुल जाएगी। इसके बाद यहाँ पे ग्रीन कॉरिडोर, ये यातायात को लेकर है और ये रोगी को अस्पताल इसका उद्देश्य है पहुंचाना ग्रीन कॉरिडोर का इसमें। और ट्रैफिक को रोककर इसमें देखो बिल्कुल ट्रैफिक को रोक दिया जाएगा और जो ये रोगी है जैसे अस्पताल जा रही है, एम्बुलेंस जा रही है, उसको एक तरीके से साइड हो जाना। तो ये अभी ग्रीन कॉरिडोर ये चलाया गया, एक तरीके से आप योजना कह सकते हैं इसको। और अभी एक अभी हाल ही में एक ट्रेंडिंग में था टॉपिक, कहाँ पे था वो, शायद वो बेंगलोर में था। इसके बाद देश का पहला मकड़ालय कहाँ पे, तो ये बना है जबलपुर में। मकड़ालय होती है देखो मकड़ी है ना, इसका कह सकते हो इनके संरक्षण के लिए, बचाव के लिए ये बनाया गया मकड़ालय इसमें। इसके बाद सिंधु में डॉल्फिन की पहली जनगणना हुई अभी देखो हाल ही में, और उसमें जो है लगभग 1800 इसमें डॉल्फिन देखने को मिली उसमें। इसके बाद जंगली गधा अभ्यारण्य ये कहाँ पे है, तो जंग, जो जंगली गधा अभ्यारण्य है ये है गुजरात में, और ये संकटग्रस्तता की ओर देखा गया इसको, जंगली अभ्यारण्य है ना, इसमें जंगली गधा, ये इसको कहते हैं कच्छ का रण, ठीक है, कच्छ का गधा भी इसको कहते हैं। कच्छ का जो रण है या कच्छ का दलदल है वो गुजरात में है उस पर, और विवाद है इसमें भारत और पाकिस्तान में भी, क्योंकि भारत कहता है इसको दलदल और पाकिस्तान कहता है उसको झील। इसके बाद यहाँ पे 100% विश्व का पहला जैविक राज्य है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ये कौन सा है, तो ये है सिक्किम, पूर्वी क्षेत्र है इसका, और ये बना था 2016 में। देखो ये क्वेश्चन है करंट अफेयर के है, देखो आप बता दीजिए कब तक ये आपका क्लास रखना है, क्योंकि बहुत अच्छे क्वेश्चन है देखो। इसके बाद 100% सौर ऊर्जा प्रयोग राज्य कौन सा है, दीव है। ये भी दोनों क्वेश्चन, दो तीन क्वेश्चन जो है ये सभी आ चुके हैं। इसके बाद जल संकट वाले चार शहर, चेन्नई, कोलकाता, दिल्ली और मुंबई है ना इसमें। तो ये जो अभी नए नए सर्वे आते हैं उसके अकॉर्डिंग ये पूरे क्वेश्चन है। इसके बाद ओजोन परत में सुधार इसमें बताया गया, अभी जो सर्वे आया था उसमें 2019 में कि उत्तरी ध्रुव में 2030 तक सुधार देखने को मिल सकता है और दक्षिण ध्रुव पर मिल सकता है 2050 तक। इसके बाद राष्ट्रीय पक्षी विश्व विज्ञान केंद्र, तो ये तो ये कहाँ पे स्थित है, तो ये है कोयम्बटूर स्थित। कौन सा है, सलीम अली पक्षी विज्ञान व प्राकृतिक केंद्र है ना, इसमें सलीम अली पक्षी विज्ञान व प्राकृतिक केंद्र। इसके बाद यहाँ पे आगे इसमें काजीरंगा नेशनल पार्क जो है, काजीरंगा असम का है, तो दो वन्यजीव खंडों में ये विभाजित होगा, पहला विश्वनाथ वन्यजीव और दूसरा है पूर्वी असम वन्यजीव। काजीरंगा है असम का है ना, एक सिंह के गैंडे के लिए जाना जाता है। इसके बाद यहाँ पे आगे राजस्थान को जो है राजस्थान में गाय को राजकीय पशु घोषित करेगा। अभी 2019 में ये अभी हाल लास्ट में ये अभी चर्चा का विषय बना हुआ था अभी। इसके बाद हाथी दांत है ना, ये एक निर्णय आया है इसमें, तो इसमें बताया कि जो हाथी का दांत है वो सरकार की संपत्ति है। सुप्रीम कोर्ट ने ये बताया था उसमें, तो उस समय कौन थे, ये थे दीपक मिश्रा, ठीक है इसमें। और केरल राज्य ने जो है इसको मना किया था कि हाथी दांत जो है वो राज्य की संपत्ति है, लेकिन इसने बताया कि सरकार की संपत्ति है सुप्रीम कोर्ट ने। और हाथी परियोजना आपसे पूछी जा सकती है, तो ये हुई थी हाथी परियोजना कब चली, तो ये चली थी उन्नीस सौ बानवे में, ठीक है इसमें। इसके बाद बाढ़ खतरा एटलस किसके द्वारा जारी किया गया, तो ये किया गया है उड़ीसा राज्य के द्वारा। इसके बाद भारत में, सॉरी देखो अरुणाचल में भारत का 35% ग्रेफाइट है, बहुत ज़्यादा मात्रा में। इसके बाद 2020 में भारत में गर्मी बढ़ेगी, तो ये ऐसी अभी ये जो आंकड़े आए थे उसमें ये बताया था। इसके बाद विश्व का ब्लू बॉन्ड, विश्व का ब्लू बॉन्ड ये किसने जारी किया, तो ये किया था सेशेल्स के द्वारा जारी, और ये मत्स्य पालन से संबंधित है, विश्व का ब्लू बॉन्ड है ना, ब्लू बॉन्ड इसमें। इसके बाद pink boll worm, pink boll worm ये एक प्रकार से कहे तो एक कीड़ा था, देखो ये कीड़ा, इसमें जो नुकसान ये करता है कीड़ा, तो ये किसको करता है, तो ये कपास का कीड़ा होता है। ये कहाँ पे ये अभी देखने को मिला है, ये ये मिला है महाराष्ट्र में, ठीक है। पिंक बॉल वार्म कपासी कीड़ा, इसको नुकसान पहुंचाता है इसमें। और देख लेना कपास का उत्पादन किस राज्य में ज़्यादा होता है, कर्नाटक में, ठीक है। इसके बाद नापासर में बनेगा, देखो नापासर, नापासर में बनेगा राजस्थान का पहला गो अभ्यारण्य इसमें। इसके बाद यहाँ पे आगे तमिलियोमेन, तमिलियोमेन तमिलनाडु में तितली को राजकीय तितली बनाई गई। कौन सी है ये तितली, तो ये है तमिलियोमेन है ना इसमें। इसके बाद मैक्सिको का जो कैक्टस पौधा है प्लास्टिक का, इससे जो है विकल्प बनाया गया इसको, इससे प्लास्टिक बनाया जाएगा। इसके बाद दुर्गम ध्रुव, एक ऐसा स्थान जिसमें समुद्र तट रेखा से पहुंचना मुश्किल है, तो ये इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है। इसके बाद उत्सर्जन व्यापार योजना किसने चालू की है, ये की है गुजरात ने, उत्सर्जन व्यापार योजना। इसके बाद यहाँ पे आगे बिहार सरकार ने पेड़ों की कटाई पर रोक लगाई है, बिहार सरकार ने हाल ही में। इसके बाद यहाँ पे पेड़ों की कटाई से विरुद्ध एक आंदोलन चलाया गया था, चिपको आंदोलन है ना, इसमें चिपको आंदोलन उन्नीस सौ तिहत्तर, कहीं कहीं पे आपको बहत्तर भी देखने को मिल सकता है। तो ये चलाया था उत्तराखंड में, यानी कि आपका यूके में। तो इसमें जो था ये आपका गौरा देवी, चंडी प्रसाद भट्ट और सुंदरलाल बहुगुणा के द्वारा ये चलाया गया था, इसमें पेड़ कटाई के विरुद्ध था।
इसके बाद गिनीज बुक ऑफ विश्व रिकॉर्ड में एक रिकॉर्ड बना है, देखो ये उसमें नामित हुआ है। तो इलाहाबाद के जो परेड मैदान है उसमें तीन मिनट में इसमें पचास हजार, पचास हजार इसमें पौधे बांटे गए। तो तीन मिनट में यह जो इलाहाबाद परेड मैदान है इसमें, इससे पहले तीस हजार पौधे का रिकॉर्ड जो था वो था महाराष्ट्र सरकार के नाम। तो ये अभी हाल ही में जो रिकॉर्ड बना है ये पौधे बांटने का, तो ये किस में बना है, तो ये बना है इलाहाबाद में, देखो इसमें। इसके बाद यहाँ पे आगे क्वेश्चन है, देखो ऑस्ट्रेलिया में लगी आग, देखो ये ऑस्ट्रेलिया की राजधानी क्या है, कैनबरा है। इसमें कहाँ पे ये आग लगी, न्यू साउथ वेल्स तट के पास ही। इसमें पचास करोड़ जानवर इसमें जो है आंकड़ा आया था, इसमें मारे गए। और इससे क्या होगा, न्यूजीलैंड के ग्लेशियर को भी खतरा है, क्योंकि न्यूजीलैंड जो है इसके पूर्व में स्थित है, दक्षिण पूर्व में स्थित एक तरीके से। और इसने क्या किया था, दस हज़ार ऊँटों को मारने का आदेश दिया था अभी इसने, ऑस्ट्रेलिया ने। इसके बाद यहाँ पे अमेजन के वनों की आग, इसमें ये अमेजन के जंगल जो है वो कहाँ पे है, तो ये है दक्षिण अमेरिका में। और अमेजन जो है ये उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों के लिए जाना जाता है। यहाँ का जो सामान्य ताप होता है ये होता है बीस से पैंतीस डिग्री सेंटीग्रेड इसमें। और इसमें जो है लगातार आग लगती रहती है, बहुत बार इसमें लग चुके हैं, देखो अस्सी हज़ार बार ये अभी आंकड़ा आया था इसमें भी। इसके बाद यहाँ पे टाइम जोन, आपको पता है क्योंकि भारत का जो ये मानक समय है, भारत का मानक समय कहाँ पे है, तो ये इलाहाबाद के नैनी स्थान है वहाँ का है। और ये जीएमटी जो जीरो डिग्री है, देखो इसमें जीरो डिग्री देशांतर कहाँ पे है, यूके यानी कि आपका इंग्लैंड, लंदन, वहाँ से कितना आगे है, तो भारत का जो मानक समय आगे है वो है साढ़े पाँच घंटे आगे। और भारत में भी देखो, भारत में कुछ राज्य जो है ये आपके यहाँ पे उत्तरी और पूर्वी जो राज्य है यहाँ पे मेघालय, नागालैंड इसमें, और ये भी अंडमान इसमें साइड में अंडमान भी है। तो ये क्या कर रहे हैं, अलग टाइम जोन की मांग कर रहे हैं ना इसमें I S T Indian standard time, क्योंकि यहाँ का जो यहाँ का और यहाँ का जो अंतर देखा जाए सूरज निकलने में वो है दो घंटे का अंतर यहाँ पे देखा जाता है, इसीलिए ये अलग टाइम जोन की मांग करे इसमें। इसके बाद यहाँ पे जीरो डिग्री देशांतर, अगर देखो जो जीएमटी है अलग-अलग मानक समय अपनाए गए। देखो देखो भारत में केवल एक मानक समय है, एक राज्य आपका एक ही मानक समय पूरे भारत में वही अप्लाई होता है, अलग-अलग राज्य भी इसकी मांग करे अलग-अलग इसमें। लेकिन फ्रांस जो है, फ्रांस देश, उसमें बारह कितने हैं? बारह टाइम जोन है। सबसे अधिक टाइम जोन किस देश में है? तो वो फ्रांस में ही है इसमें। इसके बाद यहाँ पे आगे भारतीय पोषण एंथम चला गया, ये दिल्ली में चला गया इसमें। इसके बाद विश्व की सबसे शक्तिशाली महिला फोर्ब्स द्वारा ये जारी ये इंडेक्स थी, इसमें देखी जाती है। तो इसमें जो सबसे शक्तिशाली जो महिला है वो है एंजेला मार्केल। कौन है नंबर वन पे? वो है एंजेला मार्केल। दूसरे पे है क्रिस्टीन लेगार्ड। आप मुझे बताना है क्रिस्टीन लेगार्ड हाल ही में इनके पास कौन सा पद है, है ना। इसमें क्रिस्टीन लेगार्ड के बारे में सर्च करना है, क्योंकि अभी जो अपर पीसीएस का एग्जाम हुआ था उसमें भी ये पूछा गया था क्रिस्टीन लेगार्ड के बारे में। इसके बाद अगर भारत की बात करें तो देखो यहाँ पे भारत की शक्तिशाली महिला कौन सी है? तो भारत की शक्तिशाली महिला है जो इंडेक्स के अनुसार आई है वो आई है निर्मला सीतारमन। ये वित्त मंत्री है। दूसरी बार इन्होंने बजट जारी किया और ये पहली पूर्णकालिक वित्त मंत्री है और ये पहली रक्षा मंत्री भी थी। पहली अगर महिला रक्षा मंत्री की बात की जाए तो निर्मला सीतारमन ही थी इसमें। तो आपके ये क्वेश्चन है देखो इसमें। इसके बाद अंतर्गर्भाशय गर्भधान या सेरोगेसी, तो ये इसमें लंदन में हुई है। ये एक वुमेन क्लिनिक है इसमें, इनके द्वारा ये चलाया गया इसमें। इसके बाद यहाँ पे ग्रेटा थनबर्ग, इसमें ग्रेटा थनबर्ग को 2019 का टाइम पर्सन चुना गया, इसमें टाइम पर्सन चुना गया है और ये लगभग ये 16 वर्ष की है और अपर पीसेस में ये भी क्वेश्चन पूछा गया था। तो ये जो क्वेश्चन है ना पूरा चुनिंदा आपके लिए।